नमस्कार दोस्तों, मैं एस्ट्रोलॉजर सचिन स्वागत और अभिनंदन करता हूं अपने सभी दर्शकों का। हम बात करने वाले हैं 24 दिसंबर 2021 के राशिफल की। सूर्योदय होगा सात बज के दस मिनट ए एम पर, सूर्यास्त होगा पाँच बज के तीस मिनट पी एम पर। तिथि है पंचमी, नक्षत्र है मघा, योग जो है आपका विष्कम्भ, वार शुक्रवार, पक्ष कृष्ण पक्ष, चंद्र राशि सिंह, अभिजीत मुहूर्त ग्यारह बज के उनसठ मिनट ए एम से लेकर बारह बज के चालीस मिनट पी एम तक। राहु काल है ग्यारह बज के दो मिनट ए एम से लेकर बारह बज के बीस मिनट पी एम तक। आज आपका जन्मदिन है, शादी की सालगिरह है, तो आपको ढेरों शुभकामनाएं। अब हम बात करेंगे मेष राशि की। आज का दिन विद्या में सफलता प्राप्ति के लिए श्रेष्ठ है। नौकरी करने वाले लोग अपना कार्य पूर्ण आत्मविश्वास के साथ करेंगे। आपका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, आपके मन में प्रसन्नता और उत्साह बनी रहेगी। आप किसी पारिवारिक या सामाजिक उत्सव में भाग लेने जा सकते हैं। व्यापारी लोग अपने व्यापार में उन्नति के उद्देश्य से लंबी यात्रा पर जाएंगे। खिलाड़ी लोग अपने खेल में श्रेष्ठतम प्रदर्शन करेंगे, सम्मान या पदक जीतेंगे। आज ग्रह गोचर आपके लिए ठीक रिजल्ट लेकर आ रहे हैं। आपके बड़े-बड़े काम बन जाएंगे। आपके ऊपर खर्चे थोड़े से ज़्यादा बढ़ सकते हैं, उस पर ध्यान दीजिएगा। सेहत पर ध्यान दीजिएगा। कोर्ट कचहरी के मामलों में खर्च करने के बाद ही सफलता प्राप्त होगी। राजनीति और कानून से जुड़े लोगों के लिए आज का दिन बेहद अच्छा रहेगा और किसी की भी गारंटी ना लें, अपने काम से काम रखें। हम बात करेंगे वृषभ राशि की। आज के दिन आपको तनाव और समस्याओं से मुक्ति मिल जाएगी। आज का दिन आप अपने परिवार और मित्रों के साथ आनंदित रहेंगे। किसी सामाजिक कार्यक्रम या पारिवारिक उत्सव में भाग लेने जा सकते हैं। कोई नया वाहन खरीदेंगे। आपके माता पिता से आपको धन प्राप्त हो सकता है। आपके संबंध आपकी माता जी से शुभ बने रहेंगे। आपकी जमा पूंजी में वृद्धि के संकेत मिल रहे हैं। आज ग्रहों की चाल आपको फायदा देती हुई नजर आएगी। आपकी इनकम बढ़ सकती है। आप नौकरी में इंक्रीमेंट की बात कह सकते हैं या आपके बिना कहे ही आपकी इंक्रीमेंट कर, कर दी जाए। आपके विरोधी आपसे खुश रहेंगे, शत्रु खुश रहेगा, शत्रु नुकसान नहीं पहुंचाएगा। आपके रिश्ते जो टूटे हुए रिश्ते थे वो प्रेम में फिर से बदलेंगे। शादीशुदा लोग अपनी संतान की तरफ से कोई शुभ समाचार पाकर बहुत खुश हो जाएंगे। हम बात करेंगे मिथुन राशि की। तो आज थकान और आलस के शिकार होंगे आप। आपके आत्मविश्वास में बढ़ोतरी होगी। आपके द्वारा लिया गया हर एक निर्णय आपसे मेहनत कराएगा। आपको धन कठिन मेहनत से प्राप्त होगा। जीवन साथी से संबंध मधुर बने रहेंगे। संतान से शुभ समाचारों की प्राप्ति होगी। विद्यार्थी अपने उद्देश्य की पूर्ति में सफल रहेंगे। आज परोपकार की भावना मन में जागेगी। लोगों को की भलाई का काम आप करेंगे। आप जहां जाएंगे वहीं भी आपके नाम और काम की चर्चा होगी। आपका काम बढ़िया है, आपका मन बढ़िया है, आपके सीनियर आपके पक्ष में नजर आएंगे और बढ़िया तालमेल बना रहेगा, कामयाब रहेंगे। लव लाइफ को एंजॉय करेंगे। कर्क राशि की बात करें तो आज जोश और हिम्मत से कुछ ऐसे काम आप कर लेंगे जो बहुत ही मुश्किल होंगे। कुछ छोटी मोटी यात्राएं भी करेंगे। आर्थिक स्थिति सामान्य रहेगी। अपने स्वास्थ्य के प्रति सावधान रहिएगा। यदि आप एक वाहन खरीदने की योजना बना रहे हैं तो इसे स्थगित कर दें।
आपके संबंध आपके जीवन साथी से थोड़े तनावग्रस्त हो सकते हैं। ग्रहों की चाल बता रही है कि आज भाग्य आपके पक्ष में थोड़ा कम रहेगा, जिसके कारण आपका तनाव हो सकता है किसी से भी। आप खूबसूरत जगहों पर ट्रैवलिंग करने जा सकते हैं। काम के सिलसिले में आपका घूमना फिरना हो सकता है। मान सम्मान धीमे धीमे बढ़ेगा। यदि कोई प्रॉपर्टी खरीदना चाहते हैं तो उसके सौदे हो सकते हैं। भाई बहनों के करियर में एक बड़ा बदलाव हो सकता है। आप अपने परिवार में कुछ बढ़िया करते हुए नजर आएंगे। बात करेंगे सिंह राशि की, तो आज सप्ताह का सर्वश्रेष्ठ दिन है। निश्चित रूप से समाज में आपको मान सम्मान की प्राप्ति होगी। व्यापारियों को आज निश्चित रूप से अनेक लाभ होने की संभावनाएं हैं। यह समय सट्टे में निवेश करने के लिए शुभ है। आपके बच्चे आत्मनिर्भर रहेंगे। कुल मिलाकर आपका ये दिन प्रसन्नतादायक रहेगा। सभी महत्वपूर्ण निर्णय सोच समझ के लिए जाएं तो अच्छा रहेगा। ग्रहों का गोचर आपको कुछ सोचने पर मजबूर करेगा। आप कुछ ऐसी बातें आज जान पाएंगे जो आपके जीवन से जुड़ी हुई होगी। आपको कुछ आर्थिक चिंताएं परेशान कर सकती हैं, इस वजह से आपका कॉन्फिडेंस जो है थोड़ा कमज़ोर भी हो सकता है। आज आप ईश्वर की भक्ति पर विश्वास रखें और मंदिर जाकर भगवान को नमस्कार जरूर करें तो आपको शत प्रतिशत ईश्वर की कृपा से सिंह राशि वालों को नौकरी और व्यापार में बढ़िया रिजल्ट मिलेगा और परेशानियां टल जाएंगी। पॉलिटिक्स में जुड़े हुए लोगों के लिए दिन ठीक ठाक रहेगा। कन्या राशि की बात करें तो आपका व्यय आपकी आमदनी से अधिक होगा। व्यर्थ के धन खर्च से बचना चाहिए। आर्थिक संकट का समय है तो बहुत ध्यान रखना होगा आपको। आपके छोटे भाई बहन आपसे लड़ाई झगड़ा कर सकते हैं। छोटे भाई बहन से, से तनाव हो सकता है। आप अपने जीवन साथी के साथ संबंधों में मधुरता बनाकर रखिएगा, नहीं तो व्यर्थ के वाद विवाद में घर परिवार की सुख शांति छिन सकती है। आज का दिन अपने स्वास्थ्य पर ध्यान दीजिएगा और कोई भी धन का निवेश मत करिएगा, नहीं तो अगर स्वास्थ्य पर ध्यान नहीं देंगे तो हानि हो सकती है और बेफालतू का निवेश करेंगे तो भी हानि हो सकती है। सितारों की चाल आपके व्यापार में आपको आगे ले जाने वाली है। कोई कोई छोटी बड़ी डील या कोई छोटा बड़ा ऑर्डर आपको आज मिल सकता है। प्रॉपर्टी खरीदने में आप हाथ आजमा सकते हैं और आपको कुछ छोटी छोटी परेशानियां भी परेशान करेंगी जिनसे आपको बचना होगा और यही परेशानियां आपको आगे बढ़ाकर आपको सफल इंसान भी बनाने में आपकी मदद करेंगी। तो इस बात को समझ ले, कन्या राशि वालों का दिन ठीक है, लेकिन थोड़ा सा संभल कर दिन बिताना होगा। हम बात करेंगे तुला राशि की, तो आय और व्यय आपका समान रहेगा। आज किसी आज का दिन आपकी की आय जो है व्यापार के लिए सामान्य रहेगी। प्रेम संबंधों में निश्चित रूप से सुधार होगा। खर्चे ज़्यादा ना करिएगा। लंबी यात्रा रद्द होगी। यदि आप विद्यार्थी हैं तो आपके सहपाठी आपकी पढ़ाई में मदद करेंगे। ग्रुप डिस्कशन से काम बन जाएगा। घर खरीदने की योजना बना रहे हैं या कोई बड़ा निवेश करना चाह रहे हैं तो स्थगित कर दें। आज ग्रह स्थितियां ज़्यादा अनुकूल नहीं है, इसलिए धन लाभ या बड़ा धन निवेश भूल कर भी ना करें, नहीं तो नुकसान हो सकता है। पहले से कोई निवेश किया हुआ है तो आज उसका अच्छा फल मिल सकता है। आपके खर्चों में बढ़ोतरी होती हुई दिखाई पड़ेगी। हिम्मत मत हारिएगा, आगे बढ़ने की कई राह भी दिखाई पड़ेंगी। नौकरी की तलाश में आज जो लोग हैं उनका काम बन सकता है। आज खान पान से थोड़ा सा पीड़ित रह सकते हैं, खान पान संभल के करिएगा। आज आपका धन प्राप्ति के लिए आप कोई नया शॉर्टकट अपना सकते हैं जिससे दिक्कत ही होगी। तुला राशि वाले संभल कर दिन बिताएं। वृश्चिक राशि की बात करें तो आपकी कार्य स्थिति में सुधार होगा, आप अपनी चिंताओं से मुक्ति पालेंगे, आपके पिता के स्वास्थ्य में सुधार होगा, आप ऐसे महत्वपूर्ण लोगों का साथ और सहयोग पाएंगे जो आपकी कार्य स्थिति को सुधार सकते हैं। अपनी माता जी के स्वास्थ्य का समुचित ध्यान रखें। विद्यार्थी अपने अध्ययन कार्य में एकाग्रचित रहेंगे। आपको जीवन साथी के नाम पर संपत्ति या जीवन साथी की तरक्की मिलने की खुशखबरी मिल सकती है। आप अपने कार्य में व्यस्त और मस्त रहेंगे, रोमांटिक रहेंगे। जीवन साथी के साथ बढ़िया पलों का आनंद लेंगे। ग्रहों की चाल बता रही है कि आज प्यार आपका परवान चढ़ेगा, प्यार की खुशबू से आप महकते रहेंगे। अपने पुराने प्रेम को पाने की कोशिश करेंगे और अपने प्यार के साथ आप बढ़िया वक्त बिताएंगे। और आप शादीशुदा हैं तो आपको संतान का सुख मिलेगा। आज आपकी कोई ऐसी इच्छा पूरी हो जाएगी जिस इच्छा के लिए आप बहुत दिनों से प्रयास कर रहे थे या कर रही थी। ट्रैवलिंग की योजना बन सकती है। आज आपका दिन और भाग्य दोनों ही आपके साथ रहेगा। हम बात करेंगे धनु राशि की, तो आज का दिन शुभ रहेगा। आप उम्मीद से अधिक धन कमाएंगे, आपको भाग्य का निरंतर साथ मिलेगा। आप अपने जीवन साथी से आपके संबंध बिगड़ सकते हैं, इसलिए सावधान रहें, अन्यथा भविष्य में कोई कड़वाहट भी हो सकती है। आज की बातें आपके दिलों में ठहर सकती हैं, इसलिए कोई भी लड़ाई झगड़ा मत करिएगा। आपकी संतान की तरफ से आपको शुभ समाचार प्राप्त होगा, उन्हें पुरस्कार मिल सकता है, सम्मान मिल सकता है। स्वास्थ्य सामान्य रहेगा, लेकिन कुछ मानसिक परेशानियां बनी रहेंगी। आज ग्रहों की स्थिति कुछ खास है, खुशी की भावना भी रहेगी, लेकिन कोई गड़बड़ भी हो सकती है। आज आप अपने घरेलू जीवन पर सारा फोकस देंगे। माता जी की तबीयत पर थोड़ा ध्यान रखिएगा। कुछ नया मकान वाहन खरीदने की बड़ी इच्छा जागृत हो सकती है, इस दिशा में आप कोई प्रयास भी करेंगे। आप अपने काम को लेकर कोई कोताही ना बरतें। कार्य क्षेत्र में आपके बॉस से आज अनबन हो सकती है, तो अपना कार्य ठीक प्रकार से करें। बच्चे अपनी पढ़ाई लिखाई को समय के अनुसार कर लेंगे और उनका मैनेजमेंट पढ़ाई को लेकर ठीक रहेगा। आज कोई गिफ्ट वगैरह आपको मिल सकता है। मकर राशि की बात करें तो वाहन चलाते समय सड़क पर चलते हुए हर काम को करते हुए सावधानी रखें, अन्यथा कोई दुर्घटना घट सकती है। धन का निवेश करने से पहले आपको बहुत सावधान रहना होगा। जीवन साथी से तालमेल बनाकर रखें। कुछ अनावश्यक तनाव आपको तंग कर सकते हैं। अनावश्यक वाद विवाद से बचें। किसी अशुभ समाचार के मिलने से आपको निराशा हो सकती है और प्रेम संबंधों में आज का दिन सामान्य रहेगा। आज मेहनत करके ही दिन बढ़िया बीतेगा। खूब मेहनत करिए, खूब आगे बढ़िए। आज पुरानी यादों को ताज़ा करने का दिन रहेगा। खूब गपशप करेंगे, भाई बहनों के साथ सुखद वक्त बिताएंगे। आत्मबल आत्मबल आपका बहुत मजबूत होगा। कोई नया बिजनेस करने का डिसीजन आज लिया जा सकता है। आज के दिन आपकी काबिलियत देखते ही बनेगी और बहुत ही काबिल होंगे मकर राशि वाले लोग। हम बात करेंगे कुंभ राशि की, तो आज का दिन जीवन साथी का साथ और सहयोग प्राप्त करने के लिए उत्तम है। आप निश्चित रूप से अपने जीवन साथी का साथ और सहयोग प्राप्त कर पाएंगे। आज थोड़ा रोमांटिक मूड में रहेंगे। पढ़ाई लिखाई के लिए दिन अनुकूल है। व्यापारियों को नए साझेदार मिल सकते हैं। उन्नति के आसार हैं। जमा पूंजी बढ़ाने के लिए दिन श्रेष्ठ है, परंतु सट्टे पर निवेश करने के लिए दिन शुभ नहीं है। आपका स्वास्थ्य बढ़िया रहेगा, लेकिन आपको खान पान के मामले में सावधान रहना होगा। नियमित रूप से रोज व्यायाम करते रहिए। महिलाओं से प्यार से बात करिएगा, महिलाओं से बद लहजे में बात मत करिएगा। ग्रहों को आज आपको अगर देखना है कि ग्रह कितने खूबसूरत हैं आपके, तो आज आपको कुछ ऐसी चुनौतियां आएंगी जो बहुत मुश्किल होंगी, लेकिन आप उनको पूरा कर लेंगे। इसका मतलब ग्रह सितारे आपका साथ दे रहे हैं। आज आपके पास कहीं ना कहीं से पैसा आता चला जाएगा, राहत की सांस मिलेगी। आप किसी बड़ी प्रॉपर्टी में हाथ डाल सकते हैं। अच्छा भोजन वाहन का सुख मिलेगा आपको, अच्छी बोलचाल बोलने का मौका मिलेगा। जबान में कड़वाहट मत लेकर आइएगा और कड़वाहट और क्रोध और घमंड से बचने की कोशिश करिएगा। बिजनेस में जबरदस्त लाभ होगा। मीन राशि की बात करें तो आज विद्या प्राप्ति के लिए, सफलता प्राप्ति के लिए अच्छा दिन है। नौकरी करने वाले लोग अपना कार्य पूर्ण आत्मविश्वास के साथ करेंगे और आगे बढ़ेंगे। आपका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, आपके मन में प्रसन्नता और उत्साह बना रहेगा। किसी पारिवारिक या सामाजिक उत्सव में भाग लेने जा सकते हैं। व्यापारी लोग अपने व्यापार में उन्नति के मार्ग पर चलेंगे और उन्नति के मार्ग पर चलकर कोई यात्रा भी हो सकती है और यात्रा भी सफल रहेगी। पारिवारिक और सामाजिक मामलों में उत्सव रहने वाला है। व्यापारी लोग अपने व्यापार में उन्नति के साथ साथ उद्देश्य को भी जानने की कोशिश करेंगे और उन्नति और उद्देश्य का मिलन एक बड़ी किसी चीज़ का उद्घाटन कराएगा या बड़ी किसी चीज़ का जन्म कराएगा। तो मीन राशि वालों के लिए बहुत ही बढ़िया है। आपका श्रेष्ठतम प्रदर्शन आपके लिए बहुत ही शुभकारी साबित होगा। आज आप ग्रहों के साथ खड़े हुए नजर आएंगे। ग्रह आपका सपोर्ट करेंगे, आप ग्रहों का सपोर्ट करेंगे। जहां भी हाथ डालेंगे वहां पर सफलता प्राप्त होगी। खुद पर कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, सेहत भी बढ़िया रहेगी। आज आपका वैवाहिक जीवन भी बढ़िया रहेगा, बिजनेस भी बहुत बढ़िया रहेगा। आपको ज़िंदगी आगे बढ़ने के बहुत सारे मौके आज देने वाली है मीन राशि वालों को। तो कुल मिलाकर आपके लिए ये जो राशिफल था आगे आने वाले दिन का, ये बेहतरीन है सभी राशियों के लिए। हनुमान जी की उपासना, शिव जी की उपासना करते रहिए, खुश रहिए, प्रसन्न रहिए, आनंद में रहिए और जीवन में तरक्की पाने के लिए हरि ओम बोलिए और भगवान विष्णु से प्रार्थना करिए कि वो आपको सद्बुद्धि दे और आप आगे बढ़ते हुए चले जाएं। हरि ओम, नमस्कार।